नमस्कार, आप देख रहे हैं Newstop India और मैं हूं आपके साथ सीमा नामदेव। दिन की शुरुआत करते हैं खास खबरों के साथ। Jharkhand के पलामू जिला के नावा बाजार थाना के पूर्व थाना प्रभारी लालजी यादव ने सोमवार की रात थाना परिसर स्थित अपने आवास में आत्महत्या कर ली। बताया जा रहा है कि चार दिन पहले लालजी यादव को निलंबित करते हुए नावा बाजार थाना प्रभारी पद से हटाया गया था। निलंबित होने के बाद वे रांची के बुढ़मू थाने में मालखाना का प्रभार देने गए थे। वहां से वापस लौटने के बाद उन्होंने आत्महत्या कर ली। सूचना मिलने के बाद पलामू के पुलिस अधीक्षक के अंतिम कुमार सिन्हा मंगलवार सुबह नावा बाजार थाना के लिए रवाना हो गए। लालजी यादव वर्ष 2012 बेच के दरोगा थे। वे रांची के बुढ़मू थाना के थानेदार रह चुके थे। लालजी यादव ने खुदकुशी क्यों की, अभी तक इसका कोई खुलासा नहीं हुआ है। पुलिस ने उनके शव को अपने कब्जे में ले लिया है। शव को पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया गया है। पोस्टमार्टम के बाद शव उनके परिजनों को सौंप दिया जाएगा। बताया जा रहा है कि बीते 6 जनवरी को एसपी चंदन सिन्हा ने नावा बाजार थाना प्रभारी लालजी यादव को निलंबित कर दिया था। लालजी यादव पर डीटीओ से अभद्र व्यवहार और वरीय अधिकारियों के आदेश का उल्लंघन करने का आरोप था। एसपी को लगातार शिकायतें मिल रही थी। इसके बाद एसपी ने लालजी यादव को निलंबित कर दिया था। इधर नावा बाजार के पूर्व थाना प्रभारी लालजी यादव ने आत्महत्या की। खबर से दुखी ग्रामीण सड़क पर उतर आए। ग्रामीणों ने एनएच नौ आठ को जाम कर दिया और वरीय पदाधिकारियों को बुलाने की मांग पर अड़े हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। बने रहिए Newstop India के साथ। नमस्कार।